ओके नेक्स्ट is के हमारी जो स्पेसिफिक मैनेजमेंट होगी ऑफ the meningitis वो हमने डिस्कस करनी है। सो स्पेसिफिक मैनेजमेंट में we have the two things in which we have the steroids and antibiotics. Steroids के बारे में मैंने आपको बताया था कि इनको एंटीबायोटिक्स से पहले देते हैं, क्यों देते हैं वो हमने डिस्कस कर लिया था। एंटीबायोटिक्स जो होते हैं इनके अंदर इनका जो ट्रीटमेंट हम देते हैं मेनिनजाइटिस में वो हम टेन डेज़ के लिए देते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट जो नज़ीरिया होता है, नज़ीरिया गनोरी जो होता है उसके लिए हम सेवन डेज़ का ट्रीटमेंट देते हैं, बाकी जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए हम टेन डेज़ का देते हैं। फिर फर्दर आ जाता है कि एंटीबायोटिक्स जो होते हैं वो हमने कैसे देने होते हैं, प्री टर्म में क्या देने होते हैं, टर्म टू वन मंथ में क्या देने होते हैं और वन टू टू मंथ्स में क्या देने होते हैं। तो जो टर्म पे बच्चा होता है, टर्म पे बच्चा होता है उसके अंदर हम देते हैं टर्म टू वन मंथ का जो बच्चा होता है उसके अंदर हम देते हैं एम्पीसिलिन और जेंटामाइसिन, ठीक है, एम्पीसिलिन और जेंटामाइसिन। जो वन टू टू मंथ्स का बच्चा होता है, टर्म टू वन मंथ का और वन टू टू मंथ्स का, टर्म टू वन मंथ में हम क्या दे रहे हैं, एम्पीसिलिन और gentamicin. One to two months के अंदर हम एम्पीसिलिन तो दे रहे हैं लेकिन जेंटामाइसिन की जगह हम दे रहे हैं सेफ्ट्राइक्सोन ए और सी। और जो हमारा प्री टर्म बच्चा है ना उसके अंदर बिल्कुल ऑपोजिट है हमारी ड्रग्स, वो हैं प्री टर्म के अंदर वैनकोमाइसिन और अमाइनोग्लाइकोसाइड्स, ठीक है, वैनकोमाइसिन और अमाइनोग्लाइकोसाइड्स इन प्री टर्म। तो एम्पीसिलिन, जेंटामाइसिन, एम्पीसिलिन, सेफ्ट्राइक्सोन और प्री टर्म के अंदर वैनकोमाइसिन, अमाइनोग्लाइकोसाइड्स। तो स्पेसिफिक में क्या हो गया, steroids given before antibiotics, antibiotics दस दिन के लिए देने हैं, नजीरा के केस में सात दिन के देने हैं, प्री टर्म में क्या देना है और वन और वन टू टू मंथ्स में क्या देना है, टर्म टू वन मंथ में क्या देना है, ठीक है। फिर जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उनको ट्रीट कर लेना है, वो मैंने आपको जो है साथ ही बता दिया था कॉम्प्लिकेशंस की ट्रीटमेंट में कि हमने जो है वो सीज़र के केस में क्या देना है, सबड्यूरल इफ्यूजन के केस में क्या करना है, वाटर हाउस फ्रिडरिक्सन सिंड्रोम के केस में क्या करना है, और अगर इंक्रीज ए डी एच है तो फिर क्या करना है, सेरेब्रल एडेमा तो फिर क्या करना है, ये हमने उसकी कॉम्प्लिकेशंस के साथ ही डिस्कस कर लिया था। उसके बाद स्पेसिफिक मैनेजमेंट के बाद आता है कि आपने पेशेंट को अब डिस्चार्ज करना है। तो बिफ़ोर डिस्चार्जिंग, डिस्चार्ज करने से पहले, ठीक है, बिफोर डिस्चार्जिंग, बिफोर डिस्चार्जिंग आपने क्या करना है, आपने बच्चे का हियरिंग और विजन लॉस जो है उसको असेस करना है और फिर उसको डिस्चार्ज करना है। फिर आता है प्रिवेंशन।
ठीक है। प्रिवेंशन में क्या है कि प्रिवेंशन के लिए दो चीज़ें होती हैं, एक हमारी वैक्सीनेशन होती है और एक हमारी एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस होती है। ठीक है, एक वैक्सीनेशन होती है और एक एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस होती है। जो वैक्सीनेशन होती है, वैक्सीनेशन उसमें भी have three types of vaccines. Pneumococcal vaccine होती है और मेनिंजियोकोकल वैक्सीन होती है और एच इन्फ्लुएंजा के अगेंस्ट वैक्सीन होती है। जो न्यूमोकोकल की वैक्सीन होती है वो हम देते हैं टू फोर सिक्स मंथ्स पे और बूस्टर डोज देते हैं ट्वेल्व टू फिफ्टीन मंथ्स पे। Two four month two four six months पे हमने दे दी न्यूमोकोकल की वैक्सीन और बूस्टर डोज दे दी ट्वेल्व टू फिफ्टीन मंथ्स में। फिर आता है मेनिंजियोकोकल वैक्सीन, ये हमने देनी है, this is इसके लिए जो होती है वो क्वाड्रीवेलेंट वैक्सीन होती है, ठीक है, मेनिंजियोकोकल के लिए। और जितने भी इन्फेंट्स हैं अबव ट्वेंटी टू ईयर्स उनके अंदर हमने एच इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन देनी है अबव टू ईयर्स, ठीक है। मेनिंजियोकोकल की जो है वो क्वाड्रीवेलेंट वैक्सीन है और एच इन्फ्लुएंजा जो भी बच्चे होंगे दो साल से ज़्यादा उन सबको एच इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन लगेगी, ठीक है। फिर होता है हमारी एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस न्यूमोकोकल के लिए, मेनिंजियोकोकल के लिए और एच इन्फ्लुएंजा के लिए। वैक्सीन्स के अलावा एंटीबायोटिक्स प्रोफिलैक्सिस, तो न्यूमोकोकल के लिए जो एंटीबायोटिक हम देते हैं वो कोई भी नहीं होती, कोई कीमोप्रोफिलैक्सिस हम नहीं देते in case of pneumococcal infection. Meningococcal के लिए जो हम देते हैं वो और एच इन्फ्लुएंजा दोनों के केस में हम रिफेम्पिसिन देते हैं, ठीक है। तो वैक्सीन न्यूमोकोकल के केस में कब लगानी है, मेनिंजियोकोकल के लिए कौन सी वैक्सीन है, एच इन्फ्लुएंजा की कब देनी है, और एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस मेनिंजियोकोकल के लिए देते हैं और अपने एच इन्फ्लुएंजा के लिए देते हैं रिफैम्पिसिन, और न्यूमोकोकल के लिए कुछ भी नहीं देते। So this was the management, जिसमें हमने सबसे पहले सपोर्टिव मैनेजमेंट देखी, उस पर मैंने चीज़ें आपको ये बता दी हैं लिखी हुई। फिर हमने स्पेसिफिक में एंटीबायोटिक्स दी हैं और स्टेरॉइड्स देने हैं। जो चीज़ें बताई हैं सिर्फ वही करनी है, किस तरह से आपने जो है ना करना है। पर ट्रीटमेंट ऑफ कॉम्प्लिकेशंस हमने देख लिया, सेरिब्रल एडिमा को कैसे ट्रीट करना है, सबड्यूरल इफ्यूजन के लिए एस्पिरेशन और एडीएच के लिए क्या करना है, शॉक के लिए क्या करना है, ठीक है। उसके बाद जो है हमने देख लिया कि जो इसकी होती है प्रिवेंशन वो कैसे करते हैं।
प्रिवेंशन यहाँ लिखी हुई है, वैक्सीनेशन वो हमने देख लिया है और एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस, ठीक है। सो क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके। अब चार साल का बच्चा है, उसको हिस्ट्री ऑफ फीवर है फॉर टू डेज़ और मदर कह रही है कि उसको वो कुछ भी नहीं खा रहा, उसको हेडेक वॉमिटिंग है, इमरजेंसी में आया है और उसको सीजर्स भी हो रहे हैं और अब वो अनकॉन्शियस है। ग्लासगो कोमा स्केल उसका कम है, feeble rapid pulses, poor waist peripheral perfusion, ठीक है। और उसके बाद जो है उसका बीपी ड्रॉप हुआ हुआ है और मतलब कि हाइपोटेंशन में बच्चा गया हुआ है। और उसके बाद जो है उसकी ब्लू स्पॉट्स उसकी बॉडी में, specially the lower limbs with neck stiffness. So neck stiffness और स्पॉट्स, नेक स्टिफनेस और ये फीवर और हेडेक, वॉमिटिंग, सीजर्स और सब कुछ आपको बता रहा है कि this is meningitis, ठीक है। लेकिन जो रैश हो रही है ना, उसकी ब्लू स्पॉट्स उसकी बॉडी पे बन रहे हैं, specially lower limbs, this is rash. और ये मैंने आपको बताया था किस केस में होता है, मेनिंजियोकॉक्सीमिया, this is मेनिंजियोकॉक्सीमिया। तो एक्चुअली मेनिंजाइटिस हुआ हुआ है और मेनिंजियोकोकल रैश हुई हुई है। So write the supportive and specific management. Supportive management में हम डिस्कस किया था क्या क्या करना है, वो हमने लिख देना है कि एडमिट की IV line, vital monitoring, IOP charting, neurological assessment, head circumference assessment और वाटर उसका वेट, सॉरी वेट रोज़ाना लेना है, इलेक्ट्रोलाइट्स बैलेंस रखना है, टेम्परेचर को कैसे कंट्रोल करना है और फ्लूइड रिस्ट्रिक्शन करनी है to avoid the ADH का प्रॉब्लम और सब कुछ, ठीक है। और कोमाटोस पेशेंट के लिए कैसे केयर करनी है बीबीयू में, और माउथ एयरवे केयर करनी है, सीजर्स को कैसे कंट्रोल करना है, डायज़ेपाम है, फिनोबार्बिटोन है और फिनाटोइन है। फिर स्पेसिफिक मैनेजमेंट जिसमें एंटीबायोटिक्स है, स्टेरॉइड, स्टेरॉइड सबसे पहले दे के एंटीबायोटिक्स देने हैं और क्योंकि ये चार साल का बच्चा है तो इस केस में हम जो है वो ceftriaxone is the antibiotic which is given. और क्योंकि ये मेनिंजियोकोकल है ना, तो मेनिंजियोकोकल के लिए बेंजाइल पेनिसिलिन पहले हम देते होते थे, लेकिन अब हम आईवी सेफ्ट्राइक्सोन देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लंबर पंक्चर करेंगे टू चेक द रिस्पॉन्स और this is how we manage this case. Complications हैं उनको ट्रीट करेंगे और फिर आपने लिख देना है कि बिफोर डिस्चार्जिंग उसको हेयरिंग और विजन लॉस हम देख के चेक भेज देंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाता है कि write the two specific specific prevention plans. तो प्रिवेंशन प्लान्स में क्या होता है कि जो हमारे मेनिंजियोकोकल है ना, इस केस में जो कीमोप्रोफिलैक्सिस होती है वो हम देते हैं रिफैम्पिसिन, ठीक है, to all the close contacts. और वैक्सीनेशन हम करते हैं मेनिंजियोकोकल की जो हमारी क्वाड्रिवेलेंट होती है below two years recommended and should be done.
ठीक है, उसके बाद आ जाता है चार साल का बच्चा है और हेडेक वॉमिटिंग कन्वल्जन्स हो रही हैं दो दिन से उसको। ड्राउजी हाई फीवर है और टेकीकार्डिया है। ठीक है सो डीडीज़ आपने लिखने हैं। सो डीडीज़ आपने मेनिनजाइटिस के लिख सकते हो pyogenic meningitis TB meningitis viral meningitis encephalitis brain abscess ठीक है। साइंस ऑफ मेनिंजियल इन्वॉल्वमेंट आपने लिखने हैं। तो मेनिंजियल इन्वॉल्वमेंट के लिए कौन से साइंस हैं? दो तो आपको पता है, कर्निग साइन एंड ब्रुडनिस्की ब्रुजिन साइन। और क्या होता है? नेक स्टिफनेस होती है। और क्या होता है? एंटीरियर फॉन्टेनेलिस बल्ज कर रहे होते हैं। और क्या होता है? अपर मोटर न्यूरॉन लीजन्स के साइंस आ रहे होते हैं। फिर उन्होंने कहा इन्वेस्टिगेशंस लिखें। What investigations will you ask? तो इन्वेस्टिगेशंस में आपके सबसे पहले लंबर पंक्चर आ जाता है, वो आपने कर लेना है। उसके लिए सबसे पहले आपने जो है पेपिलेडीमा के लिए चेक कर कर लेना है। CT scan is diagnostic and localization हो जाती है। सीबीसी आप करवा लोगे और इसके अलावा आप जो है सीएसएफ एग्जामिनेशन कर लोगे, उसमें आपको प्रोटीन्स इंक्रीज़ मिलेंगे, ग्लूकोज कम मिलेगा और जो है वो पसी सा होगा। उसके बाद ब्लड कल्चर्स करोगे और इसके अलावा पीसीआर एलाइज़ा है और सी चेस्ट एक्सरे हो गया और जो भी हमने डिस्कस की थी इन्वेस्टिगेशंस और एलडीएच लेवल्स हैं, ठीक है, ग्राम स्टेनिंग हो गई, ये सारी हो गई इन्वेस्टिगेशंस। उसके बाद आता है six months old baby admit because of उसको बुखार है, वॉमिटिंग, एक्सेसिव क्राइंग और मदर ने कहा है उसको नेक रिट्रैक्शन है और अपर रोलिंग ऑफ आइज़ और उसको बुखार भी हुआ है, टीएलसी उसका काउंट इंक्रीज़ है और फोर फिजिकल साइंस तो आपने बता देने हैं जो हमने लिख साइंस बता दें, Kernig sign, Brudzinski sign, anterior fontanelle bulging, neck stiffness, upper motor neuron lesion signs. उसके बाद आ जाता है four investigations to confirm, investigations हमने डिस्कस कर ली हैं। फिर एक साल का बच्चा है, उसको उसने इम्यूनाइजेशन नहीं करवाई हुई, high grade fever, irritability, projectile vomiting, loss of consciousness, unconscious child with positive neck stiffness and Kernig sign, तो this will be pyogenic meningitis. Then two investigation with specific precautions to reach the diagnosis. So lumbar puncture, उसके लिए प्रिकॉशन क्या है? सबसे पहले आपने लंबर पंक्चर से पहले पेपिलेडीमा को रूल आउट कर लेना है, ठीक है। और इसके अलावा आपने देख लेना लंबर पंक्चर करने से पहले कि जो है आ, कहीं उसका जो है लोकल इन्फेक्शन तो नहीं है, उसको हेमाटोलॉजिकल ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स तो नहीं है और इसको कोई कोई कार्डियोपल्मोनरी जो है वो प्रॉब्लम तो नहीं है चल रही, तो फिर आपने करना है, उसका आईसीपी रेज तो नहीं है फिर, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाती है। उसके बाद the steps of treatment in this case.
स्टेप्स ऑफ ट्रीटमेंट जिसमें आप लिखोगे सबसे पहले सपोर्टिव मेजर्स हमने देखे हैं, फिर स्पेसिफिक में स्टेरॉइड्स, एंटीबायोटिक्स और एच इन्फ्लुएंजा के लिए ड्रग ऑफ चॉइस है वो है सेफ्ट्रियाक्सोन और सिफोटैक्सिम, ठीक है। अब एक साल का बच्चा है ना, तो एक साल के केस में हमने क्या देखा था कि अगर बच्चा जो है वो अच्छा एक साल का है तो इस केस में हम एच इन्फ्लुएंजा के लिए सेफ्ट्रियाक्सोन वगैरह देते हैं, ठीक है, और स्टेरॉइड्स पहले दे देंगे बिफोर एंटीबायोटिक्स। एम्पेरिकल थेरेपी हमारी वैनकोमाइसिन, एम्पिसिलिन, सेफ्ट्रियाक्सोन चलेगी, ठीक है। उसके बाद कहते हैं कि प्रिवेंशन कैसे करेंगे, तो प्रिवेंशन कैसे करते हैं, वैक्सीनेशन और एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस। एंटीबायोटिक प्रोफिलैक्सिस में रिफैम्पिसिन और वैक्सीनेशन जो है वो हम दो साल के बाद करते हैं इन्फ्लुएंजा के केस में, और दो साल से पहले करते हैं इन केस ऑफ मेनिंजोकोकल। और न्यूमोकोकल के लिए जो हमारी होती है टू फोर सिक्स मंथ्स और बूस्टर डोज है ट्वेल्व टू फिफ्टीन मंथ्स, ठीक है। फिर seven years old boy, fever, headache, vomiting from last one week, convulsions, unconscious, partially vaccinated. So on examination देखें उसको टेम्परेचर राइज है, left hemiplegia. So this is acute pyogenic meningitis. DDs आप लिख सकते हो, pyogenic meningitis, brain abscess, encephalitis. Investigations management हमने कर ली हैं। Then six months old infant, fever, lethargy for three days, vomiting, oliguria, irritable है, tense anterior fontanelle. So this is pyogenic meningitis. Anterior fontanelle tense है मींस आईसीपी रेज हुआ हुआ है साथ साथ, तो pyogenic meningitis leading to raised ICP. Investigations क्या करवाओगे? बेसिक इन्वेस्टिगेशंस में आ जाता है लंबर पंक्चर, ठीक है, लंबर पंक्चर जिसमें आपको न्यूट्रोफिल्स ज़्यादा मिलेंगे, प्रोटीन ज़्यादा मिलेंगी, ग्लूकोज कम मिलेगी और पुरुलेंट मटेरियल मिलेगा। Two most common etiological agents. अच्छा, अब ये चीज़ आ जाती है कि टू मंथ्स तक ना कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं, हमने ये मेडिसिन में भी देखा हुआ है, बेल टू मंथ्स तक, टिल टू मंथ्स बर्थ से लेके we have bell. Bell में आता है group B streptococcus, E coli and Listeria monocytogenes. Two months to two years we have H influenzae, Streptococcus pneumoniae, Neisseria meningitidis, ठीक है। और two years to twenty one years we have Neisseria meningitis, Streptococcus pneumoniae, H influenza, मतलब सेम है, इन दोनों में सेम है।
H influenzae Streptococcus pneumoniae meningitis ठीक है, लेकिन एच इन्फ्लुएंजी सबसे पहले होता है टू मंथ्स में एच इन्फ्लुएंजी ठीक है, और two month two years to twenty one years में नाइसीरिया मेनिंजाइटिडिस स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया और एच इन्फ्लुएंजी ठीक है। उसके बाद आ जाता है तो मोस्ट कॉमन etiological responsible है क्योंकि ये बच्चा छः महीने का है तो छः महीने के बच्चे के अंदर जो है मोस्ट कॉमन कौन से है? एच इन्फ्लुएंजी स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया और नाइसीरिया मेनिंजाइटिडिस ठीक है two months to two years में आ जाता है। फिर उन्होंने कहा है कि बेसिक मैनेजमेंट स्टेप्स तो बेसिक मैनेजमेंट स्टेप्स आईसीपी इसको रेज हुआ हुआ है तो हेड एलिवेट करेंगे स्टेरॉइड्स दे के मैनिटोल देंगे और फिर एंटीबायोटिक्स वगैरह स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फिर सिक्स ईयर्स ओल्ड बॉय है high grade fever vomiting headache for thirty four hours irritability है। ग्लासगो कोमा स्केल उसका कम हुआ हुआ है और उसको बुखार है स्टिफनेस है। This is pyogenic meningitis investigations आपने लिख देनी है। फिर फाइव एक्यूट न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? एक्यूट में क्या हो सकता है? आईसीपी रेज कर सकती है सेरेब्रल एडेमा हो सकता है क्रेनियल नर्व पाल्सीज हो सकती हैं ए डी एच सक्रीशन ज़्यादा हो सकती है, जिसको सियाड कहते हैं। S I A D H leading to hyponatremia and death हो सकती है due to stroke so these are the complications एक साल की बच्ची है। अच्छा उसके बाद उन्होंने हाँ यही। अच्छा एक साल की बच्ची है और उसको जो है बुखार है और कन्वल्जन्स हो रही हैं। बल्जिंग एंटीरियर फॉन्टेनेले हैं। और इसके अलावा उसकी प्रोटीन्स देखें एलिवेटेड है हंड्रेड तक शुगर उसकी जो है वो कम हुई हुई है, देखें ना थर्टी हुई हुई है। तो this will be pyogenic meningitis three most common responsible for this disease तो एक साल की बच्ची है ना तो एक साल में हमने क्या देखा था कि two months to two years में H influenzae Streptococcus pneumoniae Neisseria meningitidis ठीक है? फिर बच्ची को पायोजेनिक मेनिंजाइटिस हो गया, उन्होंने खुद ही बता दिया। उसको अब क्या हो गया? हाइपरटेंशन ब्रेडिकार्डिया और कॉन्शियसनेस लेवल उसका कम हो रहा है। So hypertension bradycardia is actually raised intracranial pressure leading to cerebral edema ठीक है? उसके बाद which complication of the disease can explain all the signs and symptoms तो मैंने आपको बताया कि हाइपरटेंशन ब्रेडिकार्डिया और कॉन्शियसनेस लेवल ख़त्म होना means that there is raised intracranial pressure leading to cerebral edema important steps of management of this complication क्योंकि इंट्राक्रैनियल प्रेशर रेज्ड है ना तो हम एडमिट करेंगे आईवी लाइन मेंटेन करेंगे आईओपी चार्टिंग करेंगे हेड एलिवेशन करेंगे अबाउट थर्टी डिग्री स्टेरॉइड्स देंगे मैनिटोल हाइपरटोनिक सेलाइन देंगे to lower the pressure by removing fluids फिर हम बच्चे को सुला देंगे, ठीक है? क्योंकि अगर बच्चा एंजाइटी में होगा तो उसका आईसीपी वर्स हो सकता है तो हम सेडेटिव दे देंगे। फिर अगर फिर भी कंट्रोल नहीं होता तो हम सीएसएफ ड्रेनेज करेंगे फ्लूइड की।
थ्रू द शंट. उसके बाद मेनिनजाइटिस का ट्रीटमेंट करेंगे। तो सबसे पहले जब भी आपको कॉम्प्लिकेशन आई है, सबसे पहले अपने कॉम्प्लिकेशन का ट्रीटमेंट लिखना है। इसमें इसको आईसीपी रेज्ड है तो हेड एलिवेट करके स्टेरॉइड्स दे के मैनिटोल हाइपरटोनिक सलाइन दे के सेडेटिव दे के सीएसएफ ड्रेनेज करना है, फिर मेनिनजाइटिस का ट्रीटमेंट लिखना है, ठीक है। फिर देखें तीन साल का बच्चा है, उसको दो दिन से जो है ना फीवर, वॉमिटिंग, इरिटेबिलिटी है और नेक स्टिफनेस, ड्राउजीनेस है। Three possible like meningitis, encephalitis, brain abscess. Three investigations आप लिख दो, lumbar puncture, CT scan, C cultures, ठीक है। फोर पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस आप लिख सकते हो, क्या क्या हो सकते हैं। मैं सैकराइड्स मैंने आपको निमोनिक बताया था, उसमें से कोई भी पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस आप लिख दो। उसके बाद आता है, अच्छा फिर हमारा ना नेक्स्ट से शुरू हो जाता है टीबी मेनिनजाइटिस। पायोजेनिक कितने ही थे, अब नेक्स्ट से हम जो है वो टीबी मेनिनजाइटिस करते हैं।